क्या आपको पता है कि अब Indian army के नाम पे भी fraudbaazi हो रही है? अब आप सोचेंगे कि ये कैसे हो सकता है, Indian army के नाम पे fraudbaazi। अगर आप जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। तो बिना वक्त ज़ाया किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे भी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच पाए। तो चलिए जान लेते हैं कि ये fraudbaazi हो कैसे रही है। दरअसल होता क्या है कि जैसे हमारे कुछ पुराने सामान होते हैं like mobile, tablet, laptop, computer, TV, sofa, कुछ भी, तो उसे हम बेचने के लिए क्या करते हैं, OLX पे डाल देते हैं या फिर क्यूकर पे डाल देते हैं। तो यहाँ पर हम एग्जांपल लेते हैं OLX का, क्योंकि ऐसे केसेस जो आ रहे हैं फिलहाल OLX पे आ रहे हैं। तो एक बंदे ने क्या किया था कि अपना लैपटॉप डाला हुआ था बेचने के लिए OLX पे। तो फ्रॉड जो है, यानी जो खुद को Indian army बता रहा है, वो कॉल करता है और बोलता है कि मुझे आपका लैपटॉप पसंद आ गया है, आप इसे मुझे बेच दें और इसके लिए मैं आपको एडवांस पे कर देता हूँ। फिर सामने वाला बंदा बोलता है कि आप एडवांस में क्यों पे कर रहे हैं, आप डायरेक्टली आइए, पैसे दीजिए और सामान ले जाइए। तो फिर फ्रॉड जो है वो बोलता है कि नहीं मैं बिजी हूँ, मैं Indian army हूँ और मेरे पास टाइम नहीं है, वो कुछ भी एक्सक्यूज़ देने लगता है कि मैं बॉर्डर पे हूँ वगैरह वगैरह कुछ भी, जिससे क्या है कि वो बंदा कन्विंस हो जाए। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम इंडियन लोग Indian army को अपना हीरो मानते हैं और फ्रॉड जो है ये बात जानता है और इसी बात से वो फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है ताकि बंदा कन्विंस हो जाए और हम उसे ठग ले। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि फ्रॉड जो है वो बोलता है एडवांस में पे करने की, उसका 20% जो भी सामान है उसका 20% एडवांस में पे करने के लिए बोलता है। तो बोलता है कि इस मैं इसके लिए मैं आपको एक क्यूआर कोड भेजा हूँ, आप व्हाट्सएप पे चेक कर लीजिए। तो जैसे वो क्यूआर कोड को स्कैन करता है तो अमाउंट जो है वो रिक्वेस्ट में आता है। अब जब कोई बंदा पैसा भेजता है तो डायरेक्टली आना चाहिए ना, वो रिक्वेस्ट भेजता है इधर से पैसा उधर जाने के लिए। तो फ्रॉड जो है वो उसको उल्लू बनाने की कोशिश कर रहा था। तो जैसे ही वो एक स्टेप फिर पूछता है कि नहीं तो, तो इधर तो ये रिक्वेस्ट मनी आया है, तो बोले कि नहीं वो रिक्वेस्ट आया है आपके बैंक अकाउंट में पैसा जाने के लिए। इस तरीके से उल्लू बनाता है। तो वो फिर क्लिक करता है, उसके बाद पिन मांगने लगता है। तो याद रखें दोस्तों, कभी भी कोई भी बंदा अगर आपको पैसे भेजता है तो पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यूपीआई पिन जो होता है वो डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन फिर भी वो फ्रॉड बोलता है कि नहीं नहीं नहीं, वो बैंक अकाउंट में पैसा को सेंड करने के लिए यूपीआई पिन डालना पड़ता है। लेकिन बंदा समझदार रहता है, उसको पता रहता है कि यूपीआई पिन रिसीव करने के लिए नहीं डाला जाता है। इसलिए याद रखें दोस्तों, कोई भी बंदा अगर आपको पैसे भेजता है तो रिसीव करने के लिए आपको पिन विन कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर भेज दिया तो आप डायरेक्टली अमाउंट चेक कर लीजिए। खैर, लड़का तो बच गया क्योंकि उसे पता था कि कोई भी पेमेंट रिसीव करने के लिए यूपीआई पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन केजरीवाल की बेटी इसी तरीके में वो फंस गई। फ्रॉड जो है बिल्कुल यही तरीका आजमाया था और चौंतीस हजार का चूना लग गया, यानी नुकसान हो गया। और मैं नहीं चाहता कि आपका भी नुकसान हो, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि हैकर्स लोग कौन-कौन से दिमाग लगाते हैं बैंक अकाउंट को हैक करने के लिए और एटीएम मशीन के अंदर क्या-क्या छेड़छाड़ करते हैं, वो सारी चीज़ें आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेगी। दोस्तों, हाल ही में मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि बिहार बोर्ड के नाम पे भी fraudbaazi हो रही है। तो हैकर्स के जितने तरीके होते हैं बैंक अकाउंट हैक करने के लिए या फिर fraudbaazi करने के लिए, तो उन सभी तरीकों से बचने के लिए मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा जो चैनल है वो साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड है, तो ऐसे में मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि कहीं पे कुछ भी हैकिंग हो, कहीं पे भी fraudbaazi हो, तो उसका सॉल्यूशन अपने चैनल पे अपलोड करूँ। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। कहीं पे कुछ भी होता है हैकिंग से रिलेटेड तो वो चीज़ मेरे चैनल पे आपको देखने को मिलेगी। अगर आप ऐसा ही वीडियोस और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग जागरूक हो सकें। मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।